नमस्कार मेरा नाम है डॉक्टर शुतीशा और मैं एक पीडियाट्रिक ओटी हूँ आज हम बात करेंगे UDID कार्ड के बारे में UDID कार्ड यानी की Unique Disability Identification कार्ड ये Rights of PWD Act के तहट 2016 में लॉंच हुआ है अगर दूसरी तरह से सोचे तो जैसे हर हिंदुस्तानी के लिए आधार कार्ड उसकी पहचान है वैसे ही UDID कार्ड हर disabled हिंदुस्तानी के लिए उसकी पहचान है इसमें उसके सारे Biometrics से लेके उसके सारे Information उसका Amount of Disability से लेके उसका Address या उसका कोई भी दूसरा Demographic Data ये सब इस कार्ड में महजूद रहता है तो आईए इसके Importance के बारे में जानते है UDID कार्ड Department of Empowerment of PWD यानि की Person with Disability के तहट Government of India ने लौंच किया है 2016 में इसमें 21 प्रकार की Disability शामिल की जाती है जिसमें Autism और ADHD भी है तो अगर आपके पच्चे को कोई भी प्रकार की शारीरिकिया मानसिक Disability है अगर वो देख नहीं पाता है वो सुन नहीं पाता है इवन बर्न विक्तिम्स या लैप्रेसी बोले या कोई भी lifelong disability है तो UDID कार्ड उसके बहुत ही महत्वकी चीज है UDID कार्ड कोई स्थापना इसलिए की गई है ताकि PWD के बच्चों के माबाप को होने वाली मुश्किले कम की जाए इससे होने वाले फाइदे में पहले बात यही है कि ये बहुत सारे दूसरे प्रकार के disability certificate, concession certificate को replace करता है और ये एक unique single identity है जो सिर्फ पेश करने से आप सारे अपने disability rights को claim कर सकते है इसके अलावा इसके बहुत सारे benefits है सबसे पहले देखा जाए तो ये आपके बच्चों को inclusive environment में पढ़ने के लिए support करता है दूसरा अगर बच्चे को किसा discrimination हो रहा है उसका abuse हो रहा है तो भी आप ये card use कर सकते है उसे रोकने के लिए उसे हर building में accessibility मिले ये card इसलिए भी launch किया गया था ये rights of PWD के under ही ये सारे provision किये गये थे इसके अलावा ये card से आप बच्चे को आगे जाके income tax में फाइदा दिला सकते है उसके railway concessions के लिए आप उसे use कर सकते है बच्चा जब बड़ा हो जाए तो उसे PWD Act के तहट government में job दिलाने के लिए ये card बहुत ही महत्वपून है अगर आपको कोई भी उसके लिए accessibility aid इडिया प्रोस्थेटिक की ज़रूरत पड़ती है फिर भी ये card बहुत ही महत्वपून है ये card की मदद से बच्चा इंटर स्टेट फ्री में ट्रावेल कर सकता है और इसके अलावा भी इसके बहुत सारे benefits है पहला एप्रिल 2023 से देखे तो कोई भी government scheme जो PWD यानि की person with disability के लिए लागू पड़ती है उसे इस्तमाल करने के लिए UDID card compulsory किया गया है ये इसलिए किया गया है ताकि disability certificate से होने वाले fraud और इसके आधार पे होने वाले corruption को रोका जाए तो ये card PWD बच्चों के फाइदों के लिए ही बनाया गया card है ये card एक single document database create करता है पूरे इंडिया के तहत जितने भी disability बच्चे है उसके लिए इस कारण से अगर आपका बच्चा कभी कोई दूसरे state में भी travel कर रहा है या कहीं और भी रुका हुआ है तो इस card की मदद से सामने वाले को पूरा information मिल जाएगा के बच्चे में क्या disability है और उसे कोई भी concession या उसे कोई भी PWD scheme इस्तेमाल करने से कोई नहीं रोग सकता यह card के लिए हम कैसे apply कर सकते हैं और इसे कैसे बनाया जाता है इसको बनाने के लिए क्या certificate present करते हैं वह certificate हम कहां से निकाल सकते हैं यह सब जादा जानकारी के लिए हमारे अगले वीडियो का इंतजार कीजे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजे धन्यवाद